तो आज किस वीडियो में कहने वाला हूँ एटम बर्ग की तरफ से आने वाले मिक्सर ग्राइंडर का अन्बॉक्सिंग रिब्यू एंड कम्प्ली टेस्ट तो शुरुआत करेंगे हमेशा की तरह इसकी अन्बॉक्सिंग से साथी वीडियो में सारी कुछ एक्सपेक्ट मैं आपको दिखाऊंगा टेस्ट करके कि ये जो मिक्सर ग्राइंडर है मार्केट में जितने भी दूसरे मिक्सर ग्राइंडर है उनसे क्यों अलग है क्या चीज़े इसके प्राइज रेंज में इसको दूसरे मिक्सर से अलग बनाती है तो सारी चीज़े इस वीडियो में कवर होंगे वीडियो के साथ बने रहना पसंद आए तो लाइक करना चलिए सुरू करते हैं अन्बॉक्सिंग से तो कुछ इस तरह के के बॉक्स में आता है प्रोड़क्स चलिए फटापट करते हैं उपन सबसे पहले तो इस प्लास्टिक को कर लेता हूं कट और यहां पर एमाजून की रेशिप्स मिलती है इसे मैंने एमाजून से लिया है सामने देख सकते हैं में प्रोड़क्स का कूल सा इमेज बागी फीचर्स वागर आगे दिखाऊंगा कड़ते हैं टेप को कट तो यह देखिए बॉक्स यहां पर हो गया है उपन और सबसे पहले तो हमें यहां पर मिलता है इंस्ट्रक्शन इसे a सफिशाओ को कौल सा इमेजस हमारे मिक्सर का फ़ीच के बारे में सारी इंफो जार्स के बारे में सारी सीजाओं आपको मिलेंगी क्या कैसे यूज करना है सेकर यू कार्ड में मिलता है अलग-अलग का कि कीस तरीके से आपकी इस quantity में आपको क्या जीजे mix करने हैं इस QR code को scan करके आप देख सकते हैं आगे बढ़ते हैं तो काफी अच्छे से securely pack किया गया है यह है plastic का हमारा kneading knife हमारे तीनो jars के हाँ पे lock mechanism वाले lids यह सबसे छोटा वाला हमारा चटनी jar उसके बाद separate हमें यहाँ पे chopper भी मिलता है पढ़ते हैं आगे तो box के अंदर बाकी चीजें इनमें से यह है सबसे बड़ा वाला liquidizing jar 1.5 liter का यह medium size का हमारा 1 liter का dry grinding jar और last में है हमारा यह main unit हमारे mixer grinder का motor वाला section बाक्स वो रखतें एक तरफ और अभी एक एक चीजे कर लेता हूँ open उसके बाद हम देखेंगे आगे कैसी इसकी बिल quality सारी चीजें बात करेंगे तो यहाँ पर दिखने में इस काफी shiny good quality के steel यूज़ किया गया है यह हमारे lits इनकी भी plastic quality बिल quality काफी अच्छी है पैगी में काफी अच्छा ध्यान दिया गया है सारी कुछ चीजें यहाँ पर secure की गई है काफी shiny है, transparent है और strong है नीचे के side देख सकते हैं सारे ही lits में काफी थिक यहाँ पर rubber ceiling लगाएगी है जिससे की यह secure रहाग अपने place पर बागी lock mechanism तो ही है कैसे आपको connect करना है तो यहाँ पर easily align करना है अपने jar के उपर और इन locks को down कर देना है आपका जो cap है, फिल्कुल strongly यहाँ पर fit हो जाएगा while using आपको हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है बागी jars में भी यहाँ पर lid को connect कर देते हैं और कर देते हैं lock अभी आ जाते हैं main चीच पे तो वायर को सबसे पहले यहाँ पर मैंने कर लिया unwrap और यहाँ पर देखे mixer के उपर भी काफी अच्छी से silicon type का plastic इस पर लगा गया है इसको scratch proof बनाने के लिए और काफी shiny impressive यहाँ पर इसके design काफी compact भी है shiny glossy finish cable भी open कर लेते हैं एक चीज यहाँ पर रह गई यह हमारा chopper वाला जार तो यहाँ पर 5 ml का chopper जार भी मिलता है इस mixer grinder के साथ इसके उपर भी वही lemination लगाएगी इससे secure रखने के लिए तो finally यहाँ पर सारी चीजे मैंने unbox करके unwrap करके आपके सामने रख दी है काफी अच्छी build quality और डिजाइन लगी है एक थमसब तो बनता है तो एटमबर के इस smart mixer grinder में सी कई सारी चीजें हैं कई सारे से feature हैं जो इसको दूसरे mixer grinder से बिलकुल अरग बनाते हैं तो सबसे पहले तो एटमबर के इस mixer grinder में 550 watt का BLDC motor लगा है जो की काफी less energy को consume करता है पर इसका ये मतलब नहीं है कि यहाँ पर performance में कोई कमी है इसके अंदर जो motor लगा है वो 2000 rpm से लेके 18000 rpm तक spin कर सकता है जो की insane है और इससे ही आपको पता लग सकता है इसकी performance का आगे टेस्टिक में करा तो करेंगे ही अब ये जो item burr का mixer grinder है काफी futuristic compact design and smart features के साथ आता है जिनमें से course mode जिसके use से आप जो भी इसके अंदर mix या grind कर रहे हो उसके texture को ये maintain रखता है साथी उसके taste को भी प्रिजर्ब करता है इस mixer grinder के साथ total 4 jars का set मिलता है जिनमें से सबसे बड़ा वाला 1.5 liter का liquidizing jar second jar हमें 1 liter का मिलता है dry grinding jar तीजरा हमें chutney jar मिलता है जो की 500 ml का है और fourth 500 ml का हमें एक dedicated chopper jar भी मिलता है जो की काफी huge health है और एक plus point भी है एटमबर के इस mixer grinder में कई सारे smart safety feature में मिलते हैं जिनमें से सबसे cool मुझे लगता है कि अगर आप अपने mixer grinder को बिना jar लगए on करने की कोसिस करते हैं तो यहाँ पे यह on नहीं होगा साथ ही अगर आपने किसी भी jar को सही से fit नहीं किया है वो set नहीं है तो भी आपका mixer यहाँ पे on नहीं होगा जो की काफी helpful है और advanced feature है जब भी आपके jars यहाँ पे सही से fit नहीं होगे या फिर बिना jar के आप इसे on करते हो तो ऐसे कुछ red warning light के साथ यहाँ पे warning beeping भी यह करता है साथ ही इसके जितने भी jar है वो lid lock function के साथ आते हैं इसका मतलब कि आपको jar पकड़ की इसको operate करने की जरूरत नहीं है now build quality की बात करें तो यहाँ पे main mixer की unit या फिर जितने भी jars है उनकी plastic की build quality या फिर steel की quality बहुत अच्छी है इंप्रेसीव है हाथ में लेने पे heavy feel होता है काभी जदा strong यहाँ पे quality दी गई है अब design build की बात हो रही है तो एक और feature बता देता हूँ जो कि इसमें दिया गया है यह जो mixer का main unit है मतलब main motor वाला जो हिस्सा है वो wind free design के साथ आता है मतलब की यहाँ पे आपको कोई भी hole नहीं मिलेगा ventilation के लिए अब इसके जरीए से आप easily clean कर सकते हैं आराम से इसको यूच करने के बाद wipe भी आप कर सकते हैं Atomber का यह mixer grinder total 3 cool color options में available है जिन में से white black and red और red वाला मेरा favorite है इन में से आप कोई भी choose कर सकते हैं Now warranty की बात हो तो यहाँ पे total product पे हमें 3 साल की warranty मिलती है 2 plus 1 जिन में से 1 साल की additional warranty आप easily claim कर सकते हैं और all पूरे product पे हमें 3 साल की warranty मिलती है Atomber के इस mixer grinder में अब तक मैंने जितने भी features चीज़ें बताई हैं वही चीज़ें इसे market में दूसरे mixer grinder से अलग बनाती हैं Now इन सारी बातों और features के बाद अभी बात हो जाए इसके actual performance की तो testing सुरू करते हैं सबसे पहले यहाँ पे सुकी हल्दी को मैं grind करूंगा एक लीटर वाला dry grinding jar मैंने connect कर दिया है इसके अंदर डाल देते हैं ना यह सुका हुआ हल्दी Now cap को कर देते हैं close और कर देते हैं lock अभी यह secure है ना करते है start और यहाँ पे grinding हो जीए शुरू अभी max split back कर दिया है और वीडियो करता है fast forward लबबग 2-5 minute का time लगा है और उसके बाद अभी मैं इस lid को open कर रहा हूं एक बार मैंने चेक भी किया था तो दूबारा मैंने grind किया और यह देखे final result बिल्कुल powder हो गया है और इसको daily cook के लिए आप बिल्कुल से use कर सकते हैं natural आपका healthy powder तो यहाँ पर grind हल्दी को मैंने एक अलग बर्तन में रख दिया और इसको कर लिया है साफ आपस इसी जार में अभी हम grind करेंगे सुखी हुई धन्या और बनाएंगे धन्या पाउडर अगेन लॉक कर देते हैं इसके lid को और कर देते हैं start back में उससीट के अगेन यहाँ पर लगबग 2 मिनिट हो गए है और हमारा धनिया पाउडर यहाँ पर रेडी है पूरा कुछ पाउडर बन चुका है अगेन इसको भी रख लेते हैं एक बर्तन में और इसी जार में अब हम ग्राइंड करेंगे सुखा हुआ मेर्च स्पीट को अगेन मैंने तीसरे नमबर पर सेट किया है maximum पर इसको एक मिनिट ग्राइंड करने के बाद एक बार मैंने इसे चेक किया था और अगेन मैंने से तीसरे सेटिंग पर एक मिनिट के लिए और लगा दिया है एक मिनिट और पूरे हो चुके हैं और अभी देखते हैं चिली पाउडर यहां पर हमारा रेडी है इसको केरफुली निकाल लेता हूँ वरना आख में चला गया तो दिक्कत हो जाएगी नेक्स्ट दूसरे जार को करनेट करते हैं जो कि हमारा चटनी जार सबसे छोटा वाला इसमें हम छोटे मसाली को भी ग्राइंड कर सकते हैं सहसे पहले सुरुवात करेंगे सौफ से तो यहां पर मैंने इतना सौफ डाल दिया है अगें लिट्व करते हैं लॉक और कर देते हैं से मैक्सी स्पीड पर देखने में काफी खुल लग रहा है यहां पर जब यह हमारे सौफ की बिल्कुल पाउडर बन गया और इसे चम मसे खाने में अलग ही मजा है रखते हैं इसे एक तरफ नेक्स्ट इसी जार में क्लीन करके हम अभी ग्राइंड करेंगे अपना जीरा और बनाएंगे जीरा पाउडर आता हूँ ग्राइंड करने के बाद जीरा और ज्यादे स्पीट से यहां पर ग्राइंड हो गया है दो मिनिट से भी कम का टाइम लगा है और यह देख सकते हैं पाउडर नेक्स्ट अभी हम अपना चौपर जार भी टेस्ट कर लेते हैं यहां पर हम प्याज को थोड़ा से चौप करके देखते हैं इसको मैंने क तीन, चार, पाँच, छे, एंड साथ, तो साथ बार यहां पर मैंने टैप किया है इसको जस्ट और ये देखिए, कुछ सिकेंड भी हमारे प्याज यहां पर चॉप हो गया है, ना रोना न धोना आराम से प्याज चॉपिंग हो गई है, नेक्स्ट कोर्स मूट की टेस्टिंग हम करेंगे, जिसके लिए मैंने यहां पर चटनी जार को कनेक्ट कर दिया है, और बनाने वाला हुए यहां पर नारियल की चटनी, तो नारियल के कुछ इतने छोटे टुकले को मैंने यहां पर डाल दिया है, और थोड़ा सा पानी भी एट करते हैं, और लिट लगा के करते ह स्टार्ट पर थोड़ी देर ग्राइंडिंग के बाद यहां पर जो नारियल है वो साइट्स में चिपक गया है क्योंकि थोड़ी सी कौंटिटी भी कम है और थोड़ा सा साथ वाटर मुझे और डालना पड़ेगा इसको वापस सेट करके यहां पर मैंने और ज्यादा थोड़ सा पानी ज्यादा डालना चटनी बनाते टाइम जिससे कि यह अच्छे से ग्राइंड हो जाए अभी प्रॉपरली हो रहा है तो अभी दो से डाइ मिनिट हो गए और हमारी नारियल की चटनी यहां पर बनके रेडी है वैसे ज्यादा कुछी इंग्रीडियंट्स मैंने यहां इसमें कनेक्ट करते हो तो इसकी स्पीड मैक्सिमम तू थाव जनातियन तक ही जाएगी चाहे किसी भी मूटिया स्पीड पे आप इसे रखो देख सकते हैं साथी इसमें इंटी ग्रेविटी लीड लॉक अभी ऑप्सन मिलता है जिसी आप जार को कनेक्ट करते हैं आप एक भी पाता है और आपका जार यहां पर परफेक्टली फिट हो जाता है तो यहां पर टेस्टिंग अगरा मैंने करके आपको दिखा दी है जितने भी स्पाइस थे मेरे पास उसको मैंने ग्राइंड किया और अपने एक्स्पिरियंस की बात करो तो यहां पर जो इसकी परफॉ तो भी इसका जो sound output है काफी ज़्यादा कम है मतलब कि दूसरे जो mixer grinder होते हैं वो बहुत ज़्यादा loud होते हैं और इसकी आवाज काफी ज़्यादा कम है साइद region है इसके BNDC motor जो की काफी ज़्यादा smooth है और less sound करते हैं चौबर की भी performance यहाँ पर कुछ क्लिक करना था कुछ सेगेंड में यहाँ पर हमारे ब्याज कटके छोड़े होगे नाव यह सारी चीजे हो जाने के बाद अभी में चीज बात कर लेते हैं क्या जो प्राइज इस mixer grinder के लिए हम पे करते हैं वो वर्त है क्या यह mixer grinder आपको लेना पूरा एक सेट हमें मिलता है इस mixer के साथ total 4000 मिलते हैं जो कि मैंने आपको दिखाया है जिन में से चौबर भी dedicated मिलता है जो कि बाकी किसी और mixer grinder मुझे नहीं लगता कि market में मिलता होगा इसके साथ है तो अगर यह सारी सीजें combine करके इसके price को हम देखें तो उसके हिसाब से य आप अपना जो भी decision है वो ले सकते हैं गर आपको एक premium quality का smart feature वाला 4 jar set वाला mixer grinder चाहिए और आपका budget 6000 है तो बिल्कुल से यह mixer grinder आप consider कर सकते हैं मेरे तरफ से highly recommended है आप इसे purchase कर सकते हैं वीडियो के description box में मैंने link दे दिया है वहां से जाके बिल्कुल से purchase करो और enjoy करो इस mixer grinder के साथ कोई भी question है separate मुझे message वेगरा करना है तो Instagram के ID भी यहां पर सो रहे है जाके follow कर लेना तो बस मेरे हिसाब से यह था सारे कुछ आपको दिखाना बताना चलता हूँ फिर मिलूँगा किसी दिन किसी और वीडियो में तब तक के लिए आपको रखनाम ना ख्यार सी यू किस्के से अच्वाधा कीर में जाक। झा सूले की से बागए।